नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। I hope, मैं आशा करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपके एग्जाम की तैयारी है वो भी अच्छी चल रही होगी। इनकम टैक्स के अंदर नई भर्ती निकल के आई है दोस्तों, इसमें एग्जाम होगी या नहीं होगी, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, सैलरी कितनी रहने वाली है और इसकी फॉर्म है उसकी लास्ट डेट है क्या रहने वाली है, सब कुछ वीडियो में डिटेल से जानने वाले हैं। आप वीडियो अंत तक जरूर बने रहना। वीडियो को शुरू करते हैं। Income tax recruitment 2022, how can apply, all India candidates form को अप्लाई कर सकता है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। जो इनकम टैक्स में भर्ती आई हो कौन कौन सी पोस्ट के अंदर आई है, एक तो आई है दोस्तों टैक्स असिस्टेंट के अंदर, एक इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के अंदर आई है और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी एमटीएस के अंदर इनकम टैक्स ने पोस्ट निकाली है। अप्लाई मोड आपको करना है, ऑनलाइन मोड से आपको फॉर्म में भरना है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं, इंटरव्यू होगा और आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, नहीं डीवी होने वाला है, यानी इसमें नो एग्जाम होने वाली है, आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है, आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर आपको ज्वाइनिंग मिलने वाली है। आगे बात करते हैं आपकी सैलरी क्या रहने वाली है। आपकी सैलरी है वो अठारह हज़ार रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार रुपये तक आपको सैलरी मिलने वाली है। एज लिमिट की बात करते हैं, आपको 18 से और 27 वर्ष आपकी एज होनी चाहिए। वहीं एससी और एसटी को 5 वर्ष की छूट और ओबीसी को 3 वर्ष की छूट मिलने वाली है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं, नो ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए ये फॉर्म है जो फ्री है, किसी भी कैंडिडेट को कोई भी चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। वैकेंसी की बात करते हैं, टोटल वैकेंसी आपकी 1222 पदों पर ये इनकम टैक्स की भर्ती होने जा रही है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, आपको टेंथ पास होना जरूरी है। यदि आप इनकम टैक्स का फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप यदि टेंथ पास किए तो दोस्तों आप इस फॉर्म को जरूर भर सकते हैं। आगे बात करते हैं आपके जो इम्पोर्टेंट डेट है, जो फॉर्म कब से, इसकी जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो है दोस्तों 28 नवंबर 2022। आप 28 नवंबर 2022 तक आप इस फॉर्म को इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भर सकते हैं। ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब अवश्य करें ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।